बहुत प्यारा सा प्रश्न है। एक टेस्ट में रूपाली को चौरासी प्रतिशत अंक प्राप्त हुआ, एक और टेस्ट में उसने 45 में से 27 अंक प्राप्त किए। यदि उसका कुल प्रतिशत 75 प्रतिशत था तो पहला टेस्ट में कितने अंकों का एग्जाम, माने पहला टेस्ट कितने अंकों का हुआ था? तो माना कि पहला टेस्ट एक्स अंकों का हुआ, एक्स अंक में उसको चौरासी परसेंट मिला तो इतना मिला ना, अगला में उसे मिला है सत्ताईस अंक, तो सत्ताईस अंक मिला तो इतना मिला, तो टोटल उसे इतना प्राप्त हुआ। आ इस तरह से पहले एक्स अंक का एग्जाम हुआ, अब बाद में 45 अंक का एग्जाम हुआ, इतना का उसे 75 परसेंट प्राप्त हुआ है। समझ में आई बात कि पहले कितना का एग्जाम हुआ ये नहीं पता है, लेकिन उसमें चौरासी परसेंट अंक मिला है। अगला में 45 में से सत्ताईस आई, सतास, सत्ताईस लाई है, तो इतना अंक का इतना अंक जोड़ कर उसको टोटल प्राप्त अंक हो गया। अब वो कह रहा है कि दोनों एग्जाम जो मिलाकर अगर लिया जाता तो उसको पचहत्तर परसेंट प्राप्त होता, दोनों में मिलाकर उसको पचहत्तर परसेंट आया, तो ये हो जाएगा चौरासी एक्स प्लस सत्ताईस सौ बटा सौ बराबर ना पचहत्तर से इस, पच्चीस तीन पचहत्तर पच्चीस चौका सौ ताकि गुना करना आसान हो जाए, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स आ प्लस पैंतालीस तीन एक सौ पैंतीस आ बटा में चार ना, यही ना आएगा। तो चार से ही कट गया पच्चीस बार में, तो ये आ गया चौरासी एक्स प्लस सत्ताईस सौ बराबर पच्चीस तिहाई पचहत्तर एक्स आ प्लस पच्चीस से इसमें गुना करेंगे तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस के पाँच हासिल बारह, आ पच्चीस तिहाई पचहत्तर आ बारह सतासी के सात हासिल आठ, पच्चीस तिहाई पचहत्तर आ बारह सतासी ना, सतासी के सात हासिल आठ, पच्चीस इकाई पच्चीस आठ तैंतीस। तो इसको उधर ले जाएंगे तो पाँच आ चार नौ एक्स बच जाएगा, तो नौ एक्स बराबर सत्ताईस सौ के इधर ले आएंगे तो कितना छः सौ, सात छः तेरह, छः सौ पचहत्तर बच जाएगा, इतना ही बचेगा ना, हाँ इतना ही बचेगा। तो नौ से काट दीजिए तो नौ सते तिरसठ, नौ सते तिरसठ तो बच गया चार पाँच, नौ पचे पैंतालीस। तो इस तरह से एक्स बराबर आ गया हमारा पचहत्तर। तो टोटल कै अंक के एग्जाम हुआ था पहला, पहला पचहत्तर अंक का एग्जाम हुआ था, ठीक है। मेरे उम्मीद से आप समझ गए होंगे इस बात को। नेक्स्ट प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, एक ठेकेदार को मालवाहक ट्रेन में दस दिन में समाप्त सामान उतारने का ठेका मिला। उसने दो सौ अस्सी लोग को काम पर रखा। तीन दिनों के बाद एक बटा दो काम पूरा हुआ। तो तीन दिनों के बाद देखिए, आदमी दिन घंटा झाड़ू के संख्या प्रति व्यक्ति खपत ऊपर रखते हैं, बाकी सब नीचे, ठीक। पहला कंडीशन के तो एक तरफ है, दूसरा कंडीशन के एक तो एक तरफ। अगर आप यह नियम न, या फिर नहीं जानते हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाके चेन रूल का वीडियो देखिए। चेन रूल के वीडियो में बताया गया है कि आदमी, दिन, घंटा, झाड़ू के संख्या प्रति व्यक्ति खपत या फिर ऐसी कोई वस्तु या जंतु जो कुछ काम करे, ये कैसे ऊपर रहते हैं। उसके अलावा जो भी होगा वो दूसरे, उसके क-, पहला कंडीशन के तो पहला के नीचे, दूसरा का है तो दूसरा के नीचे। तो 280 आदमी काम पर लगाया, ठीक है, और काम चला है तीन दिन, और तीन दिन में आधा काम हुआ है। अब वो कह रहा है कि कितने आदमी को निकाल दे, तो माना एक आदमी को निकाल दे, तो जो निकाल देगा तो बच कितना जाएगा, जो व्यक्ति काम कर रहा था सो लिखे यहाँ, तो इसमें बच कितना आदमी जाएगा, तो 280 में से मान लिए हम कि एक व्यक्ति को निकाल दिया तो 280 में से एक घटा लेंगे, उतने व्यक्ति को ना अभी भी रखे हुए है ना। अब काम बचल है आधा, है इसको करना अब शेष दिन में करना है, तो तीन दस दिन का ठेका था, तीन दिन कर चुका है तो कै दिन, सात दिन, आधा से अभी दोनों बराबर हो जाएगा, आधा से आधा कट गया, सात चौक अट्ठाईस, तो चार चालीस तीन एक सौ बीस, एक सौ बीस बराबर दो सौ अस्सी माइनस एक्स, तो इसलिए एक्स बराबर आ जाएगा उधर अस्सी अस्सी एक सौ साठ। अब देखिए आपके ऑप्शन में एक सौ साठ नहीं, एक सौ साठ व्यक्ति को हटाना पड़ेगा, क्यों नहीं है? देखिए उसमें क्या है कि प्रश्न के अनुसार एक बटा तीन काम कह रहा है कि हो गया है, जबकि इसमें, इसमें कह रहा है कि आधा काम हो गया है, जबकि होना चाहिए था एक बटा तीन काम हो गया है, ठीक है। तब आपका आंसर चालीस व्यक्ति को निकालना चाहिए यह आ जाता, लेकिन प्रश्न के अनुसार 160 आदमी होगा, ठीक, क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, आवास के जन्मदिन पर 350 या 378 अतिथि आएंगे, प्रत्येक अतिथि को चॉकलेट पेश की जानी है। विक्रेता का कहना है कि वह कार्टून में चॉकलेट पैक करेगी और जो बिना खुले कार्टून बच जाएंगे उन्हें वापस ले लेगी, लेकिन उसे जितने कार्टून पैक करने पड़ेंगे उनकी पैकिंग लागत जोड़ेगी। ऐसे में आवास को प्रत्येक कार्टून में कितने चॉकलेट रखवानी चाहिए? तो प्रत्येक कार्टून में अधिक से अधिक चॉकलेट रखवानी चाहिए। तो अधिक से अधिक जो होता है, देखिए अधिक से अधिक प्रत्येक कार्टून में चॉकलेट रखवाना चाहिए, इसका मतलब हमारे हमको मौसा निकालना है। जब लसा मसा का वीडियो देखिएगा तो उसमें बताया गया है कि कैसे मसा निकालना है और कैसे लसा निकालना है। यहाँ तो क्वेश्चन बताना है। तो प्रत्येक चौक प्रत्येक डब्बा में चॉकलेट जो होगा 350, 350 और 378 का मौसा होगा, ठीक है। तो निकाल दीजिए, 350 से 378 में भाग देंगे, एक बार में 350 तो ये बच गया आठ, सात में से पाँच गया दो, अट्ठाईस को घेरेंगे, 350 उतारेंगे यहाँ पर ना, तो कितना बार में लग रहा है, सॉरी एक बार में 28 लगेगा, एक बार में 28 लगेगा तो बच जाएगा सात जीरो, तो अट्ठाईस दूना छप्पन, तब बच जाएगा चौदह, तो चौदह को घेरेंगे, अट्ठाईस उतारेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस, ठीक है, हमारा उत्तर आ गया। नेक्स्ट प्रश्न है, ये कथन निष्कर्ष का है, बहुत प्यारा सा प्रश्न है, आजकल इस टाइप का प्रश्न ज्यादा पूछ रहा है। कह रहा है कि A B C A sorry A C E G I, A C E G I एक कतार में खड़े हैं, काउंटर के पास कौन खड़ा है? ये काउंटर है, ठीक है, काउंटर के पास कौन खड़ा है? इधर सब खड़ा है तो एक दो तीन चार पांच आदमी है, पांच आदमी है ना, पांच आदमी है। तो पहला जो है, पहला वो कह रहा है, पहला कथन कि ए सबसे दूर अंत में खड़ा है, ए सबसे दूर अंत में खड़ा है और ई ए से पहले खड़ा है, तो ई ए से पहले खड़ा है, तो काउंटर के सबसे पास कौन है पता चल पाया। दूसरा लेते हैं, ई काउंटर है, इसके बाद खड़ा है एक दो तीन चार पांच, पांच आदमी। दूसरा कह रहा है कि सी बीच में खड़ा है, तो सी यहां पर बीच में खड़ा हो गया, सी बीच में खड़ा है और आई सी से पहले खड़ा है, आई सी से पहले खड़ा है, तो आई यहां हो जाएगा, इस सी हो गया, सी बीच में खड़ा है तो। लेकिन इस यहां पर कौन है सभी क्लियर है, लेकिन जब ये दोनों को मिला देंगे, दोनों को एक साथ मर्ज कर दीजिए, तो ई यहां हो जाएगा, ए यहां हो जाएगा, तो ए ई सी आई हो गया, तो एगो बच गया जी, तो जी यहां पर हो जाएगा, तो काउंटर के सबसे पास जी हो जाएगा। तो केवल ई लिए तो नहीं बना, केवल ई लिए तो नहीं बना, लेकिन जब दोनों को मर्ज कर दिए तो दोनों मिलके बन गया। तो हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन में कि डी नंबर, कथन एक और दो दोनों एक साथ पर्याप्त है। ठीक है, अच्छा से समझ में आया है, उम्मीद करते हैं अच्छा से समझ में आया होगा। नमस्कार, भारत माता की जय, जय हिंद।